हलो फ्रेंड्स मेरा नाम डॉक्टर सुभास मिस्रा है और मैं एक माइक्रोबाइलोजिस्ट हूँ बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक पर आज बात करने जा रहा हूं और वो टॉपिक है ओवेसिटी मुटापा के बारे में बात करेंगे क्यों इंडिवीजुल से लेकर के व्ल्डवाइट लोग से परिशान हैं और सिती के बारे मेंसर मी प्रप्रॉबलेम आ रहा है और सिटी के बाच से लोग डेप다면 में जा रहा है अब्लीओ क्यंसर हो रहा है चाहिए Wr obesity के बारे मिबाब करते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि obesity के क्या कारण है obesity को कैसे control किया जा सकता है obesity के बज़से mental health पे क्या प्रभाब पर रहा है chronic disease पे कैसे obesity के बज़से produce हो रहा है तो आप वीडियो मेरे साथ बने रही है और अपने information को update करें चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि obesity से आपका परचय कराते है body के अंदर एक ऐसा condition जिसमें fat का accumulation हो रहा है tissue के मतलब आपके body में fat deposit हो रहा है extra fat इकठा हो रहा है कहां पे tissue के अंदर यह हो सकता है genetic factor के बज़से हो यह हो सकता है environmental factor के बज़से हो यह हो सकता है lifestyle के बज़से तो आपको समझना होगा कि आपके body में fat का अगर deposition हो रहा है तो यह obesity obesity को और आसानी से समझने के लिए मैं आपको बताऊ कैसे आपको पता चलिए कि आप obesity के सिकार हो चुके हैं body mass index यह जो body mass index है यह अगर आपका 20 से लेकरके 25 के बीच में है तो आप बहुत अच्छे हैं आपका weight normal है आप overweight नहीं है लेकिन जैसे ही यह 25 से 30 के बीच में जा रहा है यह आपको बता रहा है इंडिकेट कर रहा है कि आप obesity के सिकार होने वाले हैं और जैसे 30 प्लस जाता है तो आपको समझना होगा कि आप obesity के सिकार हो चुके हैं और फिर जैसे जैसे बढ़ेगा यह तो class 1, 2, 3 अलग-अलग category में यह चलता जाएगा तो आपको आपके body का body mass index क्या करना है height के इसाब से रखना है weight को और वो क्या होना चाहिए वो आपको ideal 20 से लेकर के 25 के बीच में होना चाहिए अगर 20 से कम है तो भी problem है आप फिर underweight है इसमें विध्यान देने की जरूरत है अब बात करते हैं next की आपके body के अंदर में जो excess fat का deposit होता है इससे body पे बहुत ही बुरा प्रभाब परता है अलग-अलग प्रकार की chronic disease produce होते हैं अलग-अलग प्रकार का health condition में effect परता है जैसे हम आपको बता रहे हैं अलग-अलग प्रकार की disorder के बारे में हम बताएंगे आपको वो disorder हो सकता है cardiovascular disorder हो सकता है आपके body के अंदर cholesterol का लेबल आपके body के अंदर जो blood pressure का लेबल बढ़ जाता है और फिर heart में अलग-अलग प्रकार की परिशानी आती है और heart stock पक भी आ जाता है जब हम बात करते हैं टाइप 2 diabetes के बारे में obesity के बज़ा से आपका insulin का resistant डेबलप हो जाता है body के अंदर और फिर type 2 diabetes भी patient को होना शुरू हो जाता है इसके साथ ही और भी बहुत सारी disease हैं जिसमें cancer के बारे में बात करते हैं obesity के बज़ा से क्या होता है cancer हो सकता है अलग-अलग प्रकार का breast का cancer clone का cancer endometrium cancer cancer अलग-अलग प्रकार का cancer हो सकता है obesity मुटापा के वज़ा से bone में problem हो सकती है osteoarthritis हो सकता है overweight के वज़ा से joint पे pressure पड़ता है और उसके वज़ा से bone में problem आती है और osteoarthritis हो सकता है अब बात करते हैं कि आखिर obesity के क्या कारण है तो तीन मुख्य कारण है पहला genetic factor दूसरा life style और तीसरा fight जो factor है वो environmental है कि जब हम बात करते हैं कि आपका genetic factor आपके gene के वज़ा से हो रहा है आपके body में genetic कुछ ऐसा changes हो रहा है जिसके वज़ा से obesity हो रहा है जब हम बात करते हैं खाट पका खान पन बहूत ही important है आपके physical activity बहुत important है आपका habits बहुत important है आपका lifestyle के अंदर में कह fragments about कर रहे हैं चहिए वो how our food की बात कर रहे हैं चहिए हम आपके जो daily routine है उसकी बात कर रहे हैं यह सारी चीजा concern है lifestyle से ज़ुरा हुआ है इसके सासत environmental factor क्या है आजकल fast food बहुत ही easily available है अगर हम healthy food चाहें तो बहुत time लगता है सर्च करने में market में लेकिन fast food बहुत ही easily available हो जाता है तो easy to access है तो ये सारे जो life style factor हो चाहे वो फिर genetic factor हो चाहे फिर वो environmental factor हो इस सब के वज़े से क्या होता है अब बात करते हैं कि बचों में obesity के वज़े से क्या परिशानी आती है तो बचों में obesity के वज़े से मुख्य रूप से जो सबसे important बात है कि बचों आजकल fast food बहुत ज़ादा ले रहे और बहुत ज़ादा fast food ले रहे है उनका जो life style है उनका जो habit है उनकी जो behave है उनका जो जीवन cell है उसमें changes आना शुरू हो गया है तो अगर आपके बच्चों का lifestyle ठीक नहीं है अगर आपके बच्चों का habits ठीक नहीं है अगर आपके बच्चों के food की timing सोने का timing जगने का timing ठीक नहीं है तो ऐसे condition में और वो fast food बहुत जादा ले रहे हैं तो more obesity के सिकार हो सकते है और इसका also can sense 1996 क्या है क्या इसका परिणाम है इसके वज़फ Ernstia type 2 diabetes बच्चों में डेबलप हो रहे है बच्चों में mental problem आ रहा है बच्चे the depression के शिकार हो रहे है बच्चों का जो physical health है उसमें problem आना शुरू हो रहा है mental health है उसमें आना प्रब्रम आना शुरू हो रहा है प्रिवेंशन कैसे बचाएं बच्चों को इससे तो क्या करना होगा इसके लिए जो फीजकल एक्टिवीटी है जो एजुकेशन है जो अवेर्नेस है इस सबों पर दिहां देना होगा फास्पूर्स से बच्चों को बचाना हो तो निस्यत रूप से हम इस तरीके के ओवेसिटी से बच पाएंगे अब हम आपको बताने की कोशिस करते हैं कि obesity के वज़से mental health obesity और mental health के बीच में क्या correlation है बहुत important बाइत आप से डिसकस करेंगे depression, anxiety और stigma, obesity के वज़से लोगों में depression आना शुरू हो गया है, मुटापा के वज़से depression आना शुरू हो गया है और जब depression आता है तो depression का correlation है कि से weight gain से, आप मुटापा है आपके पास, आप चले गए depression में और और आप gain करना शुरू कर दिये हो, वज़न लगातार आपका बढ़ना शुरू हो जाएगा आपको anxiety होना शुरू हो जाएगा, बेचैनी महसूस होना शुरू हो जाएगा, comfort फील नहीं करेंगा, लगातार आपको mental condition आपका will नहीं रहेगा और इसके वज़से stigma, social जो आपका stigma है, discrimination है, ये भी देखने को बिलता है तो ये mental health पे इसका अशर पढ़ता है किसका obesity का cardiovascular जैसे मैंने कहा था कि cholesterol का level बढ़ जाना, blood pressure का बढ़ जाना, stroke का आना या type 2 diabetes मैंने कहा था कि insulin का resistance होना, तो ये इस तब के वज़से भी क्या है, अलग-अलग प्रकार का problem create होता है, body का health पे effect पढ़ता है और जो cancer के बारे हमने कहा था कि cancer जो है, वो अलग-अलग प्रकार के cancer produced होते हैं अब सवाल आता है कि अगर obesity हो रहा है, तो इससे हम कैसे बचे हैं, तो चार मुखे बात दे हैं जो healthy food हैं उसका सेवन करें, fast food के सेवन से बचें, साथ-साथ regular exercise करें, physical activity करें, education, awareness बहुत जरूरी है इसके साथ community में भी लोगों को aware करना बहुत जरूरी है, अगर आप इस चारों चीज़ों पर ध्यान देते हैं, तो निश्यत रोप से आप obesity से बच पाएंगे इसके साथ अगर obesity हो गया है, तो कई बार lifestyle modification के साथ, medical treatment लेने की जरूरत पर सकती है, कई बार surgery की भी आवा सकता परती है, कई बार meditation के साथ, medication की भी जरूरत परती है तो आप meditation भी लें और medication भी, तो ये जो सारी चीज़ है, अगर इस सब चीजों पर आप focus करेंगे, ध्यान देंगे, तो निश्यत रोप से आप obesity से बच पाएंगे, देखे, obesity conclusion क्या है, कि obesity को control आप चाहेंगे, तुरत कर लेंगे तो नहीं होगा, ये long time management है, long time management है, तो इस long time management को करने के लिए आपको क्या करना परेगा, सबसे important बात ध्यान देना परेगा, कि आपको one day activity में, daily routine की activity, अपने खाने का, अपने सोने का, अपने जगने का, अपने physical activity का, education का, awareness का, सब चीजों पर focus देंगे, तो आपने से द्रिप से मुटापा का सिकार नहीं होगे, और अ आपको awareness, campaign जो हमारा है, यह अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगे, तो वीडियो को like करें, अपने friends तक share करें, thank you so much.